नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अनिल चौधरी है और जो आपका FMGE का एग्जाम है ये 20 जनवरी 2024 को कंडक्ट कराया जाएगा। और दोस्तों एनवीई की जो ऑफिशियली साइट है national board of examination and medical sciences, वो आपके इस एग्जाम को कंडक्ट कराएगा। और 23 नवंबर 2023 को आपकी इंफॉर्मेशन जो बुलेटिन है वो एनवी की ऑफिशियली साइट पर दोस्तों अपलोड कर दी गई है, आप वहाँ जाके देख सकते हैं। इसके अलावा जो आपके एप्लीकेशन फॉर्म फिल का जो प्रोसेस है वो भी आपका 23 नवंबर दोपहर तीन बजे से स्टार्ट होगा और 13 दिसंबर से हमको ग्यारह बज के पचास मिनट तक चलेगा। तो आप इसमें अपना बड़े ही बारीकी से सावधानी पूर्वक अपना फॉर्म फिल करें, क्योंकि मैंने लास्ट ईयर देखा है तमाम स्टूडेंट से मिस्टेक हुई, चाहे उनके डॉक्यूमेंट्स अच्छे से अपलोड नहीं हो पाए या इसके अलावा तमाम तरीके की प्रॉब्लम आई, तो देखा काफ़ी स्टूडेंट का रिजल्ट रोक दिया गया। तो आप बड़े ही धैर्य से और शालीनता के साथ, पेशेंस के साथ इस फॉर्म को फिल करें। इसमें किसी भी तरीके का अगर एरर आता है तो उसके लिए आप खुद जिम्मेदार होंगे। इसके अलावा दोस्तों जो आपका एग्जाम है ये 20 जनवरी को आपका एग्जाम लगेगा। इसके अलावा 20 फरवरी को इसमें रिजल्ट आने के लिए कहा गया है, हालांकि अप डाउन हो सकता है। इसके अलावा दोस्तों एक हेल्पलाइन नंबर दिया गया है, मैं नोटिस स्क्रीन पर लगा देता हूं, आप माय हेल्पलाइन नंबर पर कोई भी आपकी क्वेरी है तो आप वहाँ जाके कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो। दोस्तों ये एग्जाम का शेड्यूल आ चुका है। इसके अलावा जितने भी मेरे सीनियर हैं, बड़े भाई हैं, मैं आपके लिए ऑल द बेस्ट बोलना चाहूँगा। अच्छे से मेहनत करें, बहुत कम समय बचा हुआ है आपके पास, लगभग पूरा दो महीने का समय भी नहीं है। तो आप जितना ज़्यादा से ज़्यादा कठोर परिश्रम कर सकते हैं, चीज़ों को रिवाइज कर सकते हैं, कॉन्सेप्ट को क्लियर कर सकते हैं, करिएगा, क्योंकि ये एग्जाम आपका लाइफ डिसाइडिंग फैक्टर है। अगर आपने एग्जाम क्लियर नहीं किया तो आप जस्ट ए ट्वेल्थ पास हैं, तो आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करनी होगी। अगर अभी तक भी आपने लापरवाही की है या अपना हंड्रेड परसेंट योगदान नहीं दिया है तो आप अपना हंड्रेड परसेंट दें, क्योंकि एक नंबर भी कम रह गए, अगर आपके वन फोर्टी नाइन भी रह गए तो दोस्तों फिर आप समझो आप बिल्कुल ही अनक्वालीफाई हो। उस दिन जिस दिन रिजल्ट आए ये ना होना वन फोर्टी सेवन नंबर है, वन फोर्टी एट नंबर है, काश चार क्वेश्चन और ठीक हो जाते, काश में और पढ़ लेता, तो एक काश शब्द की गुंजाइश नहीं है।
यार अपने चाहिए।
आपको जो आपका ये दे रखी है बाउंड्री लाइन फिफ्टी परसेंट की, इससे कोशिश करें दस पंद्रह नंबर ज़्यादा लेके आने की, जिससे किसी भी तरीके की कोई प्रॉब्लम ना हो। क्योंकि पिछले साल या पिछले साल से मैं दो साल से ऑब्जर्व कर रहा हूँ, आपको इंटर्नशिप में भी जो सीट मिल रही है वो आपको मेरिट बेस पे मिल रही है। पहले बहुत कम कंपटीशन था तो मोस्टली सभी को मिल जाती, लेकिन दो साल से मैं देख रहा हूँ इसमें आप जितना बेहतर स्कोर करोगे आपके लिए उतना ही इंटर्नशिप में कॉलेज मिलने के लिए कारगर होगा। तो अगेन आप सभी भाइयों के लिए ऑल द बेस्ट. आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।